बिलासपूर में आधी तूफान ने जिला के सभी भागों में कोहराम मचाया वहीं चारों तरफ आधी तूफान के कारण अधिकतर ग्रामिंग शेत्रों में रात फर पेड़ एवं पेड़ों की तहनियां तूटने से बिजली गुल रही जिससे लोगों को रात फर परिशान होना पड़ा वहीं इससे बिलासपूर्ग शेत्री अस्पताल परिसर भी अचूथा नहीं रहा बिलास्पुर्ग शेत्री अस्पताल परिसर में पेड़ गिर गए गनीमत रही यह पेड़ रात के समय गिरे अगर दिन के समय गिरते तो अधिक नुकसान हो सकता था क्योंकि जहां पर पेड़ वा अन्य टहनी आगे दी है वहां पर गाईनी ओपिडी चलती है यहां पर अधि पत्रात्री को तुफान आने से गाईनी ओपिडी के सामने पेड़ तूटकर गिरे थे जिससे बिजली सप्लाई ठप हो गई थी इन पेड़ों को फायर ब्रिगेड वा लोक निर्मान विवाग के माथिम से हटवाया गया पर गुल जाओ था जिससे तमानी बिजली स्प्लाई भी इंटरप्टेड हो जो की थी तो मैंने फिर अपने इनको फान किया जैसे फायर वालों को फान किया तो उनके टीम भी आगी पी डवली वाले भी आगे तो उन्होंने अपने जैसी भी लगा के जो बंदों को उसे ज शर्मा